सो फ्रेंग्स एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल यसरा सलूशन में मैं हूं मुकेस पाटितार और हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और ग्रेट और सांधार वीडियो लेकिया तो दोस्तो आज की वीडियो में आपको मैं बत प्राप्लम बनी ही रहती तो यह दूस्तों सबसे पिले में यूटूब ओपन करके आपको मैं बता देता हूं कि इस इक बार क्रबेगा मिदेख कर दे रहा हूं दे Straßen कंद होता है जब भी आप वीडियो को सीख करते हैं या थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और यहां पर ब्लैक स्किन की प्राब्लम वो बनी रहती है इस क्रोज बटन की करेंट तो जब भी आप वीडियो को प्ले करेंगे और इसको सीख करेंगे या आगे बढ़ाएंगे तो आपको इ यहां black skin की problem बनी हुई है, तो दोस्तों इसको केसे remove करते हैं, आपको सबसे पहले अपनी android device की setting में चले जाना है, जैसा ही settings में जाएंगे दोस्तों आपको, settings को open करने के बाद, यहां settings का page open हो गया, settings में आपको यहां पे नीचे जाना है accessibility, तो accessibility में जैसा ही जाएंगे आप, यह रहा हमारा accessibility इसको open कर लें, आप simply, अलग-अलग device में, अलग-अलग जगे हो सकता है, accessibility में जाने के बाद आपको accessibility का page open हो गया, इसी में आपको नीचे की ओर जाना, switch access, तो switch access जो है, यहां पर आपको tape करके इसको open कर लेना है, तो switch access open हो गया हमारा, आप switch access का page आपके सामने open हो गया है, और यहां पर, जो switch access on है, इसको यहां off कर दे, यानि कि इस toggle button को आप off कर दे, इसके बाद आप यहां exit हो जाए, exit होने के बाद आपको मैं वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ, इस वीडियो में किसी भी प्रकार का जो cross button जो पेले आता था, वो cross button नहीं आ रहा है, तो cross button remove, यहां से जो cross button वो remove हो चुका, हमारी जो black skin की problem में, यूटूब वीडियो में, वो भी यहां पे खतम हो चुकी, तो इस प्रकार से आप जो cross button है, उसको remove कर सकते हैं, और black skin की problem भी आपकी साथ ही साथ में solo हो जाएगी, तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो like हमारी चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लेवे, thank you for watching